जब डोक्टर रोगी से घबराने लगे कि अगर मैं इस रोगी को बता दूँगा, इसका इलाज करूँगा, अगर इसके ठीका लगाऊँगा, दवाईयां दूँगा, इसको बुरा ना लग जाए तो समझ लो रोगी की जान जाएगी अगर आप देखो कि संसार के अंदर अगर मंतरी सच बोलते हुए, सलाकार सच बोलते हुए गबराने लगे, तो समझ लो राजा जाएगा, राजा नहीं बचेगा क्योंकि ये इस परकार के लोग होते हैं, ये इस परकार का खेल होता है, एक दूसरे के साथ जुड़ा होता है, तो जब हम गरू लोग ये एहसास कराने लगें कि शिश्यों का भार है, कि उन्होंने एहसान किया है, ये एहसान हो रहा है, मानने लगें कि अरे वो ये ना करत तो मेरा ये काम नहीं चलता, वो गुरू के ना तो लायक हैं, ना हो सकते हैं, ना उनके पास गुरू का पद है, ना गुरू तक वो पहुंच सकते हैं, ना गुरू उनकी सोच में है, ना गुरू सबद का उनको मालूम है, गुरू लोग तो अलग ही होते हैं, आप नानक जी क को देखिए सब कुछ समर्पन कर दिया कबीर जी को देखिए तुलसी जी को देखिए नित्यानंद जी को देखिए दादू को देखिए संकराचारिये को देखिए उनके पास संसारी कवस्तुएं हो सकता कुछ भी ना हूं लेकिन उनके पास वो दोलत थी जिसके कारण आज त चल करके अनंत लोग वहां तक पहुंच गए आज तक साधनाय चल रही हैं आज तक परियास चल रहे हैं आज तक उनके नाम का सहारा ले करके लोग गागा करके रट रट करके किसी ने किसी मारग से उनके बताए हुए रास्तों से कुछ ने कुछ सब्दों को खोज करके कुछ उसने कुछ पराप्त करके ग्यान की ओर वड़ रहे हैं, कि उनके पास क्या था बताईए, नानक जी कोई राजा थोड़े ना थे, लेकिन उन्होंने इतना परियास किया, कि वो राजाओं के राजा हो गए, राजा भी कुछ नहीं उनके सामने, महाराजा भी कुछ नहीं उनक के सामने तुलसिदास को देखिया क्या थे कुछ भी नहीं थे राजा क्या है उनके सामने कुछ भी नहीं खतम है सब कुछ क्योंकि राजाओं का जो सिस्टम था वो मिट जाता है वो ज्यादा नहीं चलता वो साफ्त हो जाता हो इतिहास में दर्ज हो जाते हैं लेकिन जो संतो का खेल होता है, वो संतों से पहले भी चलता है, क्योंकि उनके पचले जनम से ही खेल शुरू हो जाता है, अगले जनम में भी चलता है, और उनके जाने के बाद भी चलता है, उनका खेल कभी स्वाब्त नहीं होता, चड़ता चल चला जाता, उनकी कलाएं बढ़ती चली जाती ह और जब वो इस संसार से चले जाते हैं, संसार को जो दोलत सोब करके जाते हैं, संसार को जो नाम की ताकत सोब करके जाते हैं, संसार को जो भगती की ताकत सोब करके जाते हैं, वो अपने सिशों को जो पार करके जाते हैं, जो उन्हें संसकार दे करके जाते हैं, जो उनको तय प्यार करके जाते हैं, जो खेल-खेल करके जाते हैं, यह नहीं कि वो चले गए, समाप्त हो गया, उनका लक्षे होता है, उन्हें पता होता है 20 साल बाद ये जिव आएगा और हमारे नाम से इस से उपर उठ जाएगा, 10 साल बाद वो आएगा ये काम होगा, एक एक पलपल की खबर होती है भूत भविश्य वर्तमान उनसे कुछ भी सुपा नहीं होता है सब कुछ सामने होता है लेकिन वो बचते हैं सिद्दियों से ख्याती चैशे और ज़्यादा दूर तक नाम पहलने से लेकिन संतों के नाम दबाने से रुकते नहीं चाहे वो संसार में रहते हुए फैल जाओ चाहे वो जाने के बाद फैल जाओ लेकिन वो उठते जरूर हैं कोई नहीं रोकसकता संतों का एक और काम है वो बोलते कम हैं कि जो बोल रहे हैं वो करते ज्यादा हैं वो खोजते रहते हैं नई नविदिया ध्यान की कैसे जीव का कल्यान हो कैसे जीव आगे बड़े कैसे जीव को मंजिल प्राप्त हो कैसे आसानी से रास्ता मिले कैसे आसानी से प्रमात्मा की प कौन सा रास्ता हो, किस जीव के लिए कौन सा सुल्ब है, किसी के लिए प्रेम का मारग सरल है, किसी के लिए ग्यान का मारग सरल है, किसी के लिए सब्द का मारग सरल है, किसी के लिए साधना का मारग सरल है, किसी के लिए योग का मारग सरल है, जो जिस रास्ते के उपर चलता ह जो जिस मारग के उपर बढ़ता है, जो जिस तरीके से आगे बढ़ता है, जो जितना परियास करता है, जिसकी जो मंजिल होती है, जिसके जितने महनत करता है, जितना भी कोशिश होती है, उसको उसी मारग से, उसी रास्ते से, उसी मंजिल से, वहीं से उठा करके उपर चड़ चलाना सुरू कर देते हैं और जो जितना उपर उठता है जो जिस तिती का जीव होता है जो जिस रेणी का जीव होता है जिसके अंदर जितनी अक्समता होती है वहीं से चलाना सुरू कर देते हैं यह नहीं कि कोई पांच्वी क्लास का बच्चा उसको वापिस पहली में डालो या दसमी कलास का बच्चा उसको पांचमी में ले करके जाओ या जो पीएचडी में चल रहा उसको दसमी में बैठा दो ये उनका काम नहीं है ये उन लोगों का काम है जो अंजान है जिने रास्ते का मालूम नहीं जिने के वल एक मारग मालूम होता है और उसी मारग से वो आगे पीछे लोगों को वटकाते रहते हैं, उसी से वर्मित करते रहते हैं, लेकिन जिसको तीनों मारगों का ग्यान है, जिसको सब मारगों का ग्यान है, जिसको द्यान की विदियों का ग्यान है, जिसको चडाई के अमालूम है, जिसको रास्ता पता है, जो हाथ पकड़ करके ले जाता है जो बावर गुफा से उठा करके उपर उडा ले जाता है वो गुरू अलग किसम के होते हैं वो आपको उठाएंगे और सीधा आपको मंजिल के उपर उतार देंगे ऐसे बहुत कम संसार के अंदर होते हैं और वो लोग अलग किसम के होते हैं अलग चाल होती है, अलग खेल होता है, अलग तरह से सारे तयारी वो विशेश तोर के उपर आते हैं, लेकिन वो कभी कभी ही इस दरा के उपर आते हैं, ये नहीं अर्ष में विराजवान होते हैं, अगर विराजवान भी होंगे तो इतना सानी से हाथ नहीं लगते वो लोग, वो लोग उड़ते रहते हैं ब्रमान के अंदर, शरीर से नहीं आत्मा के साथ, बहुत से ऐसे भी हैं जो शरीर को छोड़ करके आत्मा से ब्रमान में विचरन करते रहते हैं, बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो शरीर छोड़ करके चले गए आज भी उनके संदेश आते रहते हैं बहुत से ऐसे भी गुरू हैं जो किसी ने किसी माध्यम को पकड़ करके अपने संदेश वेजते रहते हैं और परकरती में अपना कारिया करते रहते हैं बहुत से संत ऐसे भी हैं जो अपने सिस्यों को डूंडूंड करके फार लगाते रहते हैं तो उन्यकों उन्यकों परकार के कारिया चलते रहते हैं लेकिन ये सब के सब कारिया होंगे कैसे ये सब के सब कारिया बिना भगति के नहीं होंगे बिना पर्यास के नहीं होंगे आप कितना भी कोशिश कीजिए बातों से ये कारिया नहीं होंगे चाहिए मैं कितने भी दिन बोलता रहूं, कितना भी कोशिष करता रहूं, आप कितना भी लंबा सुनते रहें, पूरी रात भी वाते चलती रहें, कुछ भी होता रहे. लेकिन जब तक काम नहीं होगा जब तक करोगे नहीं अगर हम चीनी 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 मिठा हम लिखते रहें पूरा दिन पुस्तक में लिखते रहें लिखते रहें आपको मिल थोड़ाएं न जाएगा वो आपके तो हाथ नहीं लगेगा बोजन बोजन लिखते रहें, जल जल लिखते रहें, तो उसे प्यास थोड़ी ना बुझ जाएगे आपकी, जब तक आप उसको ग्रेंड नहीं करोगे, जब तक आप उसको पाऊगे नहीं, जब तक आप उसको पियोगे नहीं, जब तक आप उसको जानोगे नहीं, तब तक क पाएगा कितना भी कर लें कितनी भी कोशिश कर लें तो आप कितना भी पर्यास कर लें कितनी मेहनत कर लें कितने हाथ पहर मार लें कियो बोलने सुनने मातर से नहीं होगा